सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और साथ ही बैल आइकन दवाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने बाला हूँ कि आपने RRB NTPC Railway का फार्म डाला था तो आपका एक्जाम कब है कौन सी सीटी में एक्जाम है टाइमिंग क्या है वो देखने के लिए अपने एक्जाम सीटी चेक करने के लिए तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना RRB NTPC Railway का फार्म की एक्जाम सीटी किस प्रकार से चेक कर सकते हैं ममस्कार दोस्तो मेरा नाम है सोख और आप सभी लोगों का मेरी यूटुब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आपको अपना Google Chrome उपन कर लेना है उसके बाद में RRB टाइप कर देना है उसके बाद में फिर आप लोगों के सामने इस तरीके से पेंज उपन हो जाएगा तो आपको यहाँ पर Railway requirement board इस पर फ्लिक कर देना है जिसी आप इस पर फ्लिक करेंगे फिर इस तरीके से पेंज उपन हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तो यह देखिएगा exam date and CT तो आपको इस पर क्लिक कर देना है exam date and CT पर इस पर जैसी क्लिक करेंगे फिर आपके सामने इस तरीके से पेंज उपन हो जाएगा यहाँ पर दोस्तो अपना registration number डाल देना है और यहाँ पर अपनी date of birth तो दोस्तों आपका registration number आपने जो फाम डाला था उस पर लिखा हुआ होगा तो चलिए रोस्तों registration number डाल देते हैं हमारा registration number और date of birth डालने के बाद में आपको login पर क्लिक कर देना है login पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे एक साइड में देख लीजिए अपनी detail आ चुकी है यह देखिएगा दोस्तों यहाँ पर registration number उम्मिद्वार का नाम पिता जी का नाम लिंग जनमतित्थी और category फिर यहाँ पर दो खुस्तों देखिए जागा यह परिक्षा का सहर भोपाले परिक्षा का राज अंधि प्रते से परिक्षा की तारीक है इनका 12 जंबरी 2021 शिप्ट है पहली परिक्षा की अबदी है नभ्य उसके वाद में उपस्तित होने का समय है यहाँ पर गेट बंद होने का समय है परिक्छा आरम होने का समय है यहाँ पर यह नीचे अनुदेश इनको आपको पल लेना है तो दोस्तो इसी परकार से आप भी अपना exam CT देख सकते हैं कि आपका एक्जाम कहां पर है किस समय है वो दिख जाएगा इसे तो दोस्तो एक्जाम सिटी देखने की लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूँगा आप बहां से देख सकते हैं तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीज कियेगा इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए थेंकि दोस्तो धन्यवाद